Hello everyone, welcome to abhipedia. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, your reasoning mentor. और PSPCL Revenue Accountant and Internal Auditor के लिए जो है ना हमारी सीरीज चल रही है, इसका आज 28 सेशन है और मिक्स्ड क्वेश्चन का जो प्रैक्टिस का आज फोर्थ सेशन है। ठीक है, आई होप आपने प्रीवियस वीडियोस को भी गो थ्रू किया होगा अच्छे से और उसके जो आप, आपको मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं उनको आपने अच्छे से फॉलो किया होगा। तो हम सेशन को शुरू करते हैं। ठीक है, बट इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ठीक है, तो हम सेशन को शुरू करते हैं। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए Revenue Accountant and Internal Auditor के लिए P S, P S P C L का जो, अ, एग्ज़ाम है उसके Complete Course के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप जो है इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, दैट इज़ 7837773651। ठीक है, कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हैं। ठीक है, हमारा मेंबर आप जो है आपको बताएगा कि कोर्स क्या है, कोर्स में आपको क्या किस तरह से प्रिपेयर करना, सब चीज़ें आपको इसमें सॉल्व करके बताई जाएंगी। तो हम जल्दी से सेशन को शुरू करते हैं। जैसे, जैसे कि ये, अ, गिवन है इस क्वेश्चन में, a certain number of people are sitting in a row facing north. बताया कि certain number of, number of person नहीं बताया, बट ये बताया N is sitting third to the left of P, P के थर्ड लेफ्ट में है, तो पी का थर्ड लेफ्ट क्या बनेगा, इधर जो है राइट हैंड साइड, जो आपका राइट हैंड है उस तरफ इनका राइट हैंड, ठीक है, राइट एंड, और इस तरफ ज-, जो है आपके लेफ्ट हैंड साइड का उनका लेफ्ट हैंड। पी ये है, पी के थर्ड लेफ्ट में कौन बना, ये बना N. M is sitting third to the left of N, इस एन के विद रिस्पेक्ट में एम को बनाया, और O is sitting third to the left of M, O इसके थर्ड लेफ्ट में है, ठीक है, ओ एम के थर्ड लेफ्ट में। एक्चुअली यहाँ पे मैंने सेकंड बना दिया इसमें, इसमें भी सेकंड बनाया, इसमें थर्ड बनेगा इनकी पोजीशन। तो पी के थर्ड लेफ्ट में कौन बनेगा, एन, और एन के थर्ड लेफ्ट में बनेगा एम, और एम के थर्ड लेफ्ट में बनेगा ओ। ठीक है, और M is sitting between N and N and O, तो एम बीच में आ रहा है, और N is sitting between P and M. ठीक है, और इसमें बोला है कि इनके अलावा कोई और पर्सन अगर इसमें ना बैठा हो तो नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं? अब आप काउंट करें, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10 हमारे पास ऑप्शन में अवेलेबल है, ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को आप देखिए, इस क्वेश्चन में गिवन है कि 7 पीपल हैं, इनके नाम बताए गए हैं, sitting in a straight line facing north, सभी नॉर्थ की तरफ जो है फेस कर रहे हैं। तो इसके लिए आपने क्या करना है, राइट हैंड साइड आपके right end, left hand side आपके लेफ्ट एंड, ठीक है, इनका लेफ्ट हैंड बनेगा। Only 3 people sit between, sit to the left of D, D के लेफ्ट में 3 है, सिर्फ 3 है लेफ्ट में। तो क्या है कि इस तरह से 7 लोग हैं, ठीक है, ये फेस कर रहे हैं नॉर्थ की तरफ, चार पाँच छः सात। डी के लेफ्ट में तीन है, सिर्फ तीन ही लेफ्ट में है, तो इस तरह से ये आएगा। ठीक है, मान के चलो यहाँ पे नॉर्थ है, डी के सिर्फ तीन ही लेफ्ट में है, तो ये बनेगी इसकी पोजीशन मिडल में। Only two people sit between D and A, D और ए के बीच में दो है, तो ये ए इधर भी हो सकता है, सिमिलरली इस तरफ भी बन सकता है। तो एक और केस आप बना के चलो, जैसे ये डी बन गया तो ए इस तरफ बन गया। ठीक है, नेक्स्ट है B sits fifth to the right of C. B कहाँ पे है? पांचवें राइट में है सी के। तो सी से सी को अगर मान लो यहाँ पे रखते हैं तो उसका पांचवा राइट, एक दो तीन चार पाँच। ठीक है, तो क्या आएगा सी के फिफ्थ राइट में बी। और अगर इस केस में देखें तो क्या करना पड़ेगा हमें, सी के फिफ्थ राइट में क्या बनेगा बी, एक दो तीन, ऐसे। अब अगर आप इसमें लाइन ही बना लो तो बेटर रहेगा। इसमें पाँच सात पोजीशन बना लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है, दो केसेस बन गए। अब इसमें अगर मैं सी को इधर रखता हूँ तो बी कहाँ पे बनेगा, बी बनेगा इधर, और ये डी था यहाँ पे और ये ए है। और अगर सी को इधर रखें तो बी को इधर बनाया जा सकता है। दो केसेस साइड बाय साइड चल रहे हैं। G sits immediate left of E but somewhere to the right of, somewhere to the left of A. G sits immediate right of E, E के राइट में है बट ए के कहीं लेफ्ट में, तो ऊपर वाला केस गलत, मतलब इसमें कहीं पे आएगा। जी ई के इमीडिएट, जी ई के इमीडिएट राइट में है और ए के कहीं लेफ्ट में है, तो ये बना। अभी हमें बताना है who is at the extreme right, extreme right में कौन बना, ए। तो ये हम आंसर कर सकते हैं। कोई एक पर्सन रहता है उसमें, जैसे कि A B C D E F F रहता है, उसको प्लेस कर लेंगे। बट अगर क्वेश्चन में रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट नहीं है तो उसको ना बनाओ, ठीक है, इतना इनफ है। ओके, अब ये क्वेश्चन है जैसे कि इसमें बोला गया है कि J K L M N are sitting on a bench, J is on immediate, J is the immediate neighbour of K, M is immediate neighbour of N and J is not face sitting with L who is sitting on the right end of the bench. ठीक है, ये बताया गया इसमें कितने लोग हैं, ये एक बेंच पे बैठे हैं, एक ही तरफ देख रहे हैं, कितने लोग हैं, पांच लोग हैं। तो एक दो तीन चार पाँच, ये पांच लोग आगे। हमें किसको प्लेस करना है, L who is sitting at the right end, तो ये एल आ गया राइट एंड पे बैठा है, ठीक है, इधर कहीं पे लेफ्ट हैंड होगा, एल इधर आ गया राइट हैंड पे। और एल के रिगार्डिंग क्या है, J is not sitting with L, J इधर नहीं आएगा, जे को हम यहाँ पे क्रॉस करके चलते हैं। M is immediate neighbour of N, J is immediate neighbour of K, J immediate neighbour है के का, तो के के साथ में कहीं पे जे बनेगा, इस तरह से बन सकता है। और एम किसका नेबर है, एन का, एम और एन साथ में इस तरह से बनेंगे। बट हम आगे पॉइंट पढ़ते हैं, J sits to the right of M and N. J कहाँ पे है? राइट में है एम और एन के, तो एम और एन यहाँ पे बन गए, जे बन गया इधर और के बनेगा इस जगह पे, कहीं पे एम और एन बन गए। M sits to the right of N, N के राइट में है एम, ठीक है। तो ये इसमें अरेंजमेंट बना। अभी हमें बताना क्या है, in which position is J sitting. J की पोजीशन कौन सी है, जे कौन से नंबर पे है, मिडल में, ठीक है, थर्ड फ्रॉम द लेफ्ट या थर्ड फ्रॉम द राइट, ये बोला है थर्ड फ्रॉम द लेफ्ट, या तो मिडल आता तो वो भी चल पड़ता, तो कौन सी आएगी ऑप्शन ए, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बताया गया है, इसमें गर्ल्स के बारे में बताया गया है, बोला गया है कि कितनी गर्ल्स है, G one, G two, G three, G four, G five, G six, G seven and G eight, आठ गर्ल्स हैं और उनके बारे में बताया गया है sitting around a circular table facing the centre. Facing बताइए सभी की, तो इस तरह से आएगा। ये आठ लोग हम बना लेते हैं, आठ गर्ल्स, सभी की फेसिंग है तो सभी का राइट इस तरफ, सभी का लेफ्ट दूसरी तरफ। अगर रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो यहाँ पे हम बना लेंगे इसमें दूसरा जो है case. G is third to the right of E, G one, G five जो है थर्ड राइट में है जी वन के, तो पहला दूसरा तीसरा यहाँ पे आ गया जी फाइव, ठीक है। जी फाइव कहाँ पे है, थर्ड राइट में है जी वन के। G eight is second to the right of G four, G four is not an immediate neighbour of G one और जी फोर, तो यहाँ पे जी वन और जी फोर के पास में जो है कौन नहीं आएगा, जी वन और जी फाइव के पास में ये जी फोर नहीं बनेगा। इसमें ये बताया जी एट कहाँ पे, सेकेंड राइट में। अब आप देखिए इन चार जगह पे ये जी फोर नहीं होगा तो कहाँ पे आएगा, अब जी फोर अगर यहाँ पे करेंगे तो उसके जो है सेकंड राइट में हम बना सकते हैं जी एट को, अगर इधर करेंगे तो उसका सेकंड राइट नहीं बन पाएगा। मतलब क्या आएगा, जी फोर इधर और जी एट उसके सेकंड राइट में, देखिए यहाँ पे बताया गया, ओके। और G six and G two are immediate neighbour, G six और जी टू यहीं पे बनेंगे। G two is not an immediate neighbour of G one, G two इधर नहीं बनेगा, मतलब जी टू जो होगा वो इधर आएगा और जी सिक्स इस जगह पे बनेगा। And G seven is not an immediate neighbour of G eight, G seven इधर नहीं आएगा, जी सेवन आ गया ऊपर और एक पर्सन रहता है उसको हम प्लेस कर लेंगे, ठीक है। देखिए कौन बनेगा, जी वन जी टू, ये जी थ्री रहता है तो जी थ्री को प्लेस कर लेंगे। तो इसमें से हमें बताना है ये जो दो स्टेटमेंट दी गई हैं इनमें से कौन सी ट्रू है। Which of the following statement is correct, correct कौन सी है, G seven is the immediate neighbour of G four, G seven G four का इमीडिएट नेबर नहीं है, तो ये इमीडिएट लेफ्ट में, इमीडिएट लेफ्ट में बन रहा है, यस बन रहा है, ठीक है। जी फोर के इमीडिएट लेफ्ट में जी सेवन बन रहा है, ये बन रहा है। और G one and G three are immediate neighbours of G eight, G one और जी थ्री जो है जी एट के इमीडिएट नेबर है, मतलब ये दोनों के दोनों सही बन रहे हैं, ठीक है। तो क्या आएगा, both one and two are correct, ठीक है, दोनों के दोनों सही हैं इसमें। अब ये क्वेश्चन नेक्स्ट अगर आप देखें इसमें क्या गिवन है, इसमें है कि सेवन बॉयज़ हैं, इनके नाम दिए गए हैं, एक रो में है और सभी साउथ में देख रहे हैं।
साउथ फेसिंग है तो आपके क्या आएगा, इस तरह से सात लोगों को बना लेते हैं। हम देख लेते हैं कि मिडल में किसी की पोजीशन दी हो, अगर दी होगी तो हम, या किसी की एंड से पोजीशन दी हो तो हम बना लेते हैं। जैसे कि K is fifth to the left of J, K does not sit at any end. K कहाँ पे है, फिफ्थ लेफ्ट में, किसके, जे के, और के किसी भी एंड पे नहीं है। अगर हम ऐसे बना के चलें, ये सभी साउथ में फेस कर रहे हैं, चार पाँच छः और सात, सात लोग हैं, सभी का राइट हैंड इधर, लेफ्ट हैंड इधर। रिक्वायरमेंट पड़ेगी तो हम दूसरा केस भी बना लेंगे। तो इसमें बोला कि के फिफ्थ लेफ्ट में है, जे के लेफ्ट इधर चलेगा। अगर मैं जे को इधर प्लेस करूंगा तो क्या है, के क्या आएगा, के कहाँ पे आएगा, एक दो तीन चार पाँच, के आ गया फिफ्थ लेफ्ट में। अगर जे को इधर प्लेस करेंगे तो के को हम यहाँ पे प्लेस नहीं कर पाएंगे। L is exactly in the middle of the row, L यहाँ पे एग्जैक्टली मिडल में है, लेफ्ट में तीन, लेफ्ट और राइट में तीन तीन। L sits third to the right of M, L जो है थर्ड राइट में है एम के, एम के तीसरे राइट में, ठीक है। और only two boys sit between O and P, O और बी के बीच, पी के बीच में कितने हैं, दो बॉयज हैं ओ और पी के बीच में, ठीक है। तो उसमें से अभी आपको है O is not an immediate neighbour of L, O L का इमीडिएट नेबर नहीं है, तो ओ पी। और एक इसमें पर्सन रहता है that is J K L M N रहता है इसमें, तो ये आ गया, इसको हमने प्लेस कर दिया। अब इसमें क्या बोला है कि three of the following are similar in a certain logic form a group. कौन सा ग्रुप को बिलोंग नहीं करता इन चार में से। एन और जे को देखो, एन और जे जो है इसमें क्या आ रहा है, एन से अगर हम जे की बात करें तो इसमें ये एक का गैप है बीच में, और पी और एन को देखो, पी और एन के बीच में भी एक है, एल और ओ को देखो एक है, के और एम की बात करें तो साथ में, तो यही इसमें से डिफरेंट बन रहा है, ग्रुप को बिलोंग नहीं कर रहा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन दिया गया है, सेवन सिस्टर्स इनके नाम दिए गए हैं और बोला गया है कि ये एक रो में है, फेस कर रही है नॉर्थ में, कितनी है, सेवन सिस्टर। तो आप इस तरह से सेवन सिस्टर्स के लिए बना लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। हो सकता है कि इसमें किसी की पोजीशन एंड से दी हो या किसी की पोजीशन मिडल में कहीं पे दी हो, तो हम देख लेते हैं। Lalita is standing to the immediate right of Rita, who stands fourth to the right of the Geeta. Geeta के फोर्थ राइट में, तो इसमें दो केसेस बन सकते हैं। गीता के फोर्थ राइट कहाँ पे बना, गीता अगर यहाँ पे तो fourth right, first second third fourth यहाँ पे आ जाएगा। और ललिता के बारे में क्या बोला, Lalita is standing to the immediate right of Rita, तो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसमें आ जाएगा गीता के फोर्थ राइट में रीटा, गीता, और इसके फोर्थ राइट में एक दो तीन चार या कि रीटा, और रीटा के क्या बताया, Lalita standing to the immediate right, तो यहाँ पे आ गया इसमें ललिता। एक केस ये बना, दूसरा केस आप यहाँ पे ऐसे लेके चलो कि गीता इधर है, गीता के फोर्थ राइट में कौन बना? रीटा। और रीटा के इमीडिएट राइट में कौन बनी? ललिता। ये बन गया। अब आगे है only Sunita stands exactly between Babita and Dikshita. Only Sunita stands between Babita and Dikshita. तो यहीं पे आ सकती है ओनली सुनीता, सुनीता इधर बन गई, बबीता और दीक्षिता के बीच में है, ठीक है। Dikshita stand at the middle position, ठीक है, दीक्षिता जो है मिडल पोजीशन पे है, इसमें हम बना सकते हैं, बट इसमें देखो यहाँ पे सुनीता मिडल पोजीशन पे बन रही है, तो दीक्षिता और बबीता के बीच में ये है, तो ये नीचे वाला केस हमारा सही बन रहा है। और इसमें जो लास्ट में बचा who stand at the right most position, जो भी इसमें हमने डिस्कस नहीं किया, that is, अ, गीता आ गया, दीक्षिता आ गया, सुनीता, बबीता, अनीता बनती है। तो अनीता क्या बन रही है इसमें, राइट मोस्ट पोजीशन पे बन रही है अनीता, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास बी इसका ऑप्शन, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। तो अगर आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें, और अगर हम, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। देखिए यहाँ पे बताया गया कि सात लोग हैं, सात फ्रेंड्स हैं, और इनकी पोजीशन बताइए। एक सर्कुलर, आ, टेबल के अराउंड बैठे हैं और फेस कर रहे हैं सेंटर में। देखिए अब ये भी सेंटर फेसिंग ही बताया गया। तो हमें क्या करना है, सात लोग हैं तो सात लोग आप इस तरह से बना लो ये, ठीक है, ये सेंटर की तरफ फेस कर रहे हैं, दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है, ये सात लोग बन गए। अब हमें क्या करना है, हमें ध्यान रखना है कि इनका राइट इस तरफ होगा, लेफ्ट दूसरी तरफ होगा, क्लॉकवाइज में होगा लेफ्ट और राइट जो होगा एंटी क्लॉक में होगा। Parv is immediate neighbour of both Tania and Sushil, Uma is immediate neighbour of both Kazi and Vishnu, Kazi is sitting second to the right of Tania. अब हम क्या करेंगे, तानिया के सेकंड राइट में किसको बनाएंगे, पहले काजी को बनाएंगे। पहले यहाँ पे आ गया काजी, और काजी के विद रिस्पेक्ट में क्या था, काजी के विद रिस्पेक्ट में है Uma is immediate neighbour of both Kazi and Vishnu. अगर उमा को इधर करेंगे तो गलत आएगा, तो ये आएगा विष्णु, ठीक है, और यहाँ पे आएगी उमा, तो ये बन गया। और आगे था इसमें कि Parv is immediate neighbour of both Tania and Sushil. Tania हमारे पास है, सुशील को इधर बनाना पड़ेगा और जो पर्व जो होगा तो वो इस जगह पे कहीं पे बनेगा। अब इसमें एक पर्सन रहता है, लास्ट पर्सन जो रहता है वो है रईस, तो रईस को हम ऐसे प्लेस कर देंगे। ये बन गई इसकी सिटिंग। अब हमें क्या करना है, क्वेश्चन पे ध्यान देना। Who is immediate left of Kazi, Kazi के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, रईस, तो ये पहली ऑप्शन में बन रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका जो है इसमें सिटिंग अरेंजमेंट का है, सर्कुलर टेबल का है और इसमें बोला है सर्कुलर रीजन में बैठे हैं और एफ, अब अब देखो इसमें फेसिंग नहीं दी है तो फेसिंग हम क्या कंसीडर करेंगे, इनसाइड, ठीक है। तो इस तरह से है, कितने लोग हैं इसमें, सात लोग हैं। इस तरह से आप बना लो इसमें सात लोग, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लोग बन गए। सभी का राइट आप यहाँ पे रेफरेंस ले सकते हैं, सभी का लेफ्ट दूसरी तरफ। अब नेक्स्ट इसमें जो पॉइंट बोला गया है कि F is second to the right of G, F second right में किसके, जी के, जी अगर यहाँ पे इसका सेकंड राइट बनेगा एफ, और B is not neighbour of F but B is neighbour of F but not of C, B neighbour है एफ का बट सी का नहीं है, मतलब अगर हम यहाँ पे बी को बनाएं तो बन सकता है, ठीक है, बट अगर बी को इधर बनाएंगे तो सी इधर नहीं बनेगा। तो हम अगला केस, अगला पॉइंट इसमें पढ़ते हैं, E is neighbour of C and is sitting fourth to the right of G, G के फोर्थ राइट में कौन, ई, तो पहला दूसरा तीसरा चौथा ये बन गया ई। ई किसका नेबर है, सी का, तो सी यहाँ पे कहीं पे बन सकता है, कहीं पे भी। D is between E and A, D है किसके बीच में, ई के, ई और ए के बीच में, तो ये आ गया ई और ए, और इसमें ई किसके, किसका नेबर है, सी का, और बी को हम इधर प्लेस कर देंगे। तो ये हमारे पास अरेंजमेंट बना। अब हमें क्या बताना है, who is four to the left of G, fourth left में देखो एक दो तीन चार, चार में कौन सा बनता है, सी बनता है, ऑप्शन सी इसका आंसर है, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन, आई होप आपको समझ आए होंगे। सिटिंग अरेंजमेंट के ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चन थे, ठीक है, कोई इतने ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं थे और इनमें आपका कम से कम टाइम लगना चाहिए अगर आप इसको करोगे, ठीक है। तो एक बार आपने पिछले सेशन को भी गो थ्रू कर लेना और कुछ अगर आपको revenue accountant and internal auditor के लिए कुछ आपको जानकारी चाहिए और आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप Complete Course के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और कुछ भी आपके डाउट्स हैं उसको आप पूछ सकते हैं, ठीक है। And that is all for now. Thank you so much for your cooperation and be sure to like this video and subscribe our channel और इसको शेयर भी कर दें ताकि ये वैल्यूएबल कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक पहुँचे।